शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है।
फ्यूचर ऑफ इंडिया स्वागत है आपका। इस प्लेलिस्ट में हम क्लास टेंथ का मैथ्स का चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है quadratic equations, इस चैप्टर के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये इस प्लेलिस्ट का लेक्चर नंबर थ्री है। इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर के अंदर हमने जहां तक कवर कर लिया था, अब उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The time taken by a person to cover 150 kilometre was 2.5 hours more than the time taken in the return journey. देखो फर्स्ट लाइन में ना काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है। हम मान लेते हैं कि ये जो पॉइंट ए है ना, ये हमारी जर्नी का स्टार्टिंग पॉइंट है। तो पॉइंट ए से जर्नी स्टार्ट होती है और फाइनली पॉइंट बी तक हमने जाना है। ये हमारी डेस्टिनेशन है। अब डिस्टेंस कितना है वो आपको दे रखा है कि जो डिस्टेंस है वो 150 किलोमीटर का है। अब पहले आपने जाना है और उसके बाद फिर वापस भी आना है। पहले ए से बी तक जाना है और उसके बाद वापस बी से ए तक वापस भी आना है, रिटर्न जर्नी भी है। अब जाने के अंदर कितना टाइम लगा था हमें पता नहीं है, वापस आने में कितना टाइम लगा था वो भी डायरेक्टली नहीं दे रखा, लेकिन आपको टाइम से रिलेटेड ये वाली इंफॉर्मेशन दे रखी है कि वापस आते समय जितना भी टाइम लगा ना, जाते समय 2.5 आवर्स मोर, जाते समय 2.5 आवर्स ज़्यादा लगे थे। इतना क्लियर हुआ? अब बात आगे आते हैं, क्वेश्चन की सेकंड लाइन के ऊपर आते हैं। If he return back at a speed of 10 kilometre per hour more than the speed while going, find the speed per hour in each direction. Second line के अंदर आपको ये इंफॉर्मेशन दे रखी है कि जो रिटर्न जर्नी है ना, जब वो वापस आ रहा था उस समय उसकी जो स्पीड है वो 10 kilometre per hour more, 10 kilometre per hour ज़्यादा थी। क्लियर हुआ? क्वेश्चन क्लियर हो गया? अब ये देखो यहाँ पे ना जर्नी को, मतलब ये वाला जो डिस्टेंस है 150 किलोमीटर का, इसको दो बार कवर किया जा रहा है। पहले एक बार तो ए से लेकर बी तक जाना है फॉरवर्ड जर्नी, और उसके बाद बी से वापस ए तक आना है रिटर्न जर्नी। अब जब फॉरवर्ड जर्नी थी उस समय स्पीड कितनी थी हमें पता नहीं है, तो स्पीड को हम एक्स मान लेंगे। और ए से लेकर बी तक जाने में टाइम कितना लगा, टाइम भी हमें पता नहीं है, तो टाइम को फिर हम वाई मान लेते हैं। Let the speed be x kilometre per hour and time taken be y hours. इतना क्लियर हो गया? डिस्टेंस हमें क्वेश्चन में डायरेक्टली दे रखा है कि डिस्टेंस 150 है। ये जो एक्स है ना, ये जाते समय स्पीड है, और ये जो वाई है वो ए से लेकर बी तक जाते समय फॉरवर्ड जर्नी में जो टाइम लगा है ना, उसको हमने वाई माना है। अब रिटर्न जर्नी की बात करते हैं। ये देखो क्वेश्चन में ये बोला हुआ था कि फॉरवर्ड जर्नी के अंदर 2.5 आवर्स ज़्यादा लगे थे, तो इसका मतलब जब वो वापस आ रहा है ना तो 2.5 आवर्स कम लगे थे।
तो टाइम हमने y माना हुआ है ना, तो वापस आते समय जो टाइम है ना वो y माइनस टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। जाते समय y आवर्स लगे हैं, वापस आते समय y minus two point five hours लगेंगे। जाते समय टू पॉइंट फाइव आवर्स ज़्यादा लगे थे, क्लियर हो गया। और सेकंड, स्पीड के बारे में ये दे रखा है कि वापस आते समय रिटर्न जर्नी पे जो स्पीड है ना वो टेन किलोमीटर पर आवर ज़्यादा थी। तो जाते समय स्पीड अगर हमारी x है तो वापस आते समय जो स्पीड है ना वो x प्लस टेन हो जाएगी। क्लियर हो गया। डिस्टेंस उतना ही रहेगा, डिस्टेंस वन फिफ्टी का वन फिफ्टी रहेगा। ए से लेकर बी तक जो डिस्टेंस है वो वन फिफ्टी किलोमीटर है, तो फॉरवर्ड जर्नी में भी डिस्टेंस उतना ही होगा, रिटर्न जर्नी के अंदर भी डिस्टेंस उतना ही होगा। डिस्टेंस कभी कम या ज़्यादा नहीं होता। स्पीड अगर इंक्रीज करो, जैसे स्पीड इंक्रीज करिए ना तो उससे टाइम कम लगता है, तभी फॉरवर्ड जर्नी के कंपैरिजन में रिटर्न जर्नी के अंदर 2.5 आवर्स कम लगे थे। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे ना हमें दो इक्वेशंस बनानी पड़ेंगे, distance is equal to speed into time. इस कॉन्सेप्ट को यूज करके हम दो इक्वेशंस बनाएंगे, पहले फॉरवर्ड जर्नी के लिए इक्वेशन बनाएंगे, फिर रिटर्न जर्नी के लिए इक्वेशन बनाएंगे, वहां से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलो आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, आगे चलते हैं, सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। तो आप अपने आंसर में ऐसे लिखोगे, let the speed during forward journey be x kilometre per hour. Forward journey के टाइम पे जो स्पीड है ना उसे हमने एक्स मान लिया है, and the time taken to complete the journey be y hours. और फॉरवर्ड जर्नी के अंदर हमें टाइम कितना लगा उस टाइम को हमने वाई मान लिया है। अब रिटर्न जर्नी के अंदर कितनी स्पीड होगी और कितना टाइम लगा होगा ना वो क्वेश्चन के हिसाब से है। ये देखो, रिटर्न जर्नी के अंदर ड्यूरिंग द रिटर्न जर्नी फिर स्पीड हो जाएगी एक्स प्लस टेन, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर साफ साफ दे रखा है। ये देखो क्वेश्चन की सेकंड लाइन में लिखा हुआ है ना, if he return back at a speed of ten kilometre per hour more than the speed while going. जाते समय की जो स्पीड है अगर वो एक्स है तो वापस आते समय जो स्पीड है वो एक्स प्लस टेन होगी, क्योंकि स्पीड वापस आते समय ten kilometre per hour more, ten kilometre per hour ज़्यादा थी। और टाइम के रिगार्डिंग वापस आते समय जो टाइम है वो फिर y minus two point five हो जाएगा। जाने के अंदर अगर वाई आवर्स लगे हैं तो वापस आते समय y माइनस टू पॉइंट फाइव करना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसे लिखा हुआ था कि जाते समय टू पॉइंट फाइव आवर्स ज़्यादा लगे थे। बाय कॉमन सेंस इसका मतलब यही है कि वापस आते समय टू पॉइंट फाइव आवर्स कम लगे हैं। जाते समय टू पॉइंट फाइव आवर्स ज़्यादा लगे थे, इसी बात को ऐसे भी बोल सकते हैं कि वापस आते समय फिर टू पॉइंट फाइव आवर्स कम लगे हैं। तो जाने के टाइम पे हमने माना हुआ है कि जाने के अंदर वाई आवर्स लगे थे, तो वापस आने के अंदर जो टाइम होगा ना वो y माइनस टू पॉइंट फाइव होगा। ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया अच्छे से। चलो आगे चलते हैं, अब इक्वेशंस बनाते हैं इस इंफॉर्मेशन को यूज करके।
अब हमें ये पता है ना, distance is equal to speed into time. Speed और टाइम को आपस में मल्टीप्लाई करो तो डिस्टेंस आ जाता है। अब पहले ये जो फर्स्ट इक्वेशन है ना, ये फॉरवर्ड जर्नी के हिसाब से बनाई है। डिस्टेंस कितना है, 150 किलोमीटर। जाते समय स्पीड कितनी है वो हमने x मानी हुई है और टाइम कितना लगा था उसे हमने y माना हुआ है। तो 150 is equal to x into y, this is equation number one. ये जो दूसरी इक्वेशन है ना, वो रिटर्न जर्नी के हिसाब से बनाई हुई है। तो डिस्टेंस तो 150 ही होगा, डिस्टेंस सेम ही रहता है। स्पीड अगर इंक्रीज करेंगे तो टाइम कम लगेगा। वापस आते समय जो स्पीड है ना वो 10 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा थी, तो स्पीड हो गई हमारी x प्लस टेन। स्पीड ज़्यादा हो जाए तो टाइम कम लगता है। वापस आते समय टाइम 2.5 आवर्स कम लगा था, तो y की जगह पे y माइनस टू पॉइंट फाइव आएगा। This is equation number two. ये आपको क्लियर हो गया दोनों इक्वेशन कैसे बनी है। ये जो पहली वाली इक्वेशन है वो फॉरवर्ड जर्नी के हिसाब से बनाई है और ये जो दूसरी इक्वेशन है वो रिटर्न जर्नी के हिसाब से बनाई है। अब ये जो हमारी इक्वेशन बनी है, इस इक्वेशन के अंदर आप ध्यान से देखो x और y दो वेरिएबल है। हमें दो वेरिएबल नहीं चाहिए, एक वेरिएबल को हटाना पड़ेगा तभी जाके क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। चलो इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। ये 150 का 150 एज, एज इट इज और राइट हैंड साइड पे आपने ब्रैकेट्स को ओपन कर लेना है। पहले x से इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद 10 से इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो ब्रैकेट्स ओपन करके आप यहाँ तक पहुँच जाओगे। आगे आते हैं, तो देखो 150 का 150 एज इट इज ही रहेगा। ये देखो ये क्या लिखा हुआ है, एक्स वाई, और इक्वेशन नंबर वन से एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई वो तो 150 के इक्वल है। तो ये जो एक्स वाई है ना, इसकी जगह पे आप अगले स्टेप में 150 पुट कर दोगे by using equation number one. Clear हुआ, एक्स वाई की जगह पे 150 कैसे आ गया। फिर आगे minus two point five x का minus two point five x ही है, ये टेन का टेन ही रहेगा। ये जो वाई है ना, वाई की जगह पे हमने वाई की वैल्यू पुट करनी है और वाई की वैल्यू पुट करने के लिए भी आपने दोबारा से इक्वेशन नंबर वन को ही यूज़ करना है। ये देखो ये जो इक्वेशन नंबर वन है ना, यहाँ से y की वैल्यू निकाल लो। ये जो x है वो y के साथ मल्टीप्लिकेशन में है ना, तो ये x उस तरफ जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा, तो y की वैल्यू आएगी 150 अपॉन x। तो देखो y की जगह पे ना y की वैल्यू पुट कर दी है, y की वैल्यू आई है 150 अपॉन x। ये वाली वैल्यू कहाँ से निकाली है, इक्वेशन नंबर वन से ही निकाली है। और लास्ट में माइनस ट्वेंटी फाइव का minus twenty five as it is. Clear हो गया। अब ऐसा करने से फ़ायदा ये हुआ है कि अब देखो, अब इस इक्वेशन के अंदर ना वेरिएबल एक ही है, सिर्फ x है हमारे पास वेरिएबल। जो जो y वाला वेरिएबल था ना वो हट गया, हमने y की जगह पे y की वैल्यू पुट कर दिया है। चलो आगे सॉल्व करते हैं।
ये 150 और ये वाला 150, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। इस वाले 150 को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाओगे तो माइनस का 150 हो जाएगा ना, तो ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं, तब यहाँ पे सिर्फ जीरो बचेगा। ये minus two point five x का minus two point five x, ये टेन न्यूमरेटर में है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है, तो 150 को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे 1500 बन गया। एक्स डिनोमिनेटर में है, डिनोमिनेटर में ही रहेगा, और लास्ट में माइनस ट्वेंटी फाइव का minus twenty five as it is. तो यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। तो लास्ट स्टेप के अंदर हमने ये वाली इक्वेशन बना ली थी, अब इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। इसमें देखो ये वाला जो x है ना वो डिनोमिनेटर में है, वेरिएबल डिनोमिनेटर में नहीं होना चाहिए। तो इस वाले x को डिनोमिनेटर में से हटाने के लिए आप या तो एलसीएम लो या फिर आप पूरी की पूरी इक्वेशन को x से मल्टीप्लाई कर दो, बात सेम ही है। अगर एलसीएम लोगे तो एक दो स्टेप ज़्यादा लिखने पड़ेंगे, तो हम पूरी की पूरी इक्वेशन को ना x से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो देखो फर्स्ट टर्म के अंदर जब आप x से मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा minus two point five x square. Second term के अंदर यहाँ पे जब x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डिनोमिनेटर वाला x कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ 1500 बचेगा। और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी फाइव को x से मल्टीप्लाई किया तो माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स बन गया। और राइट हैंड साइड पे जीरो है, जीरो को तो किसी से भी मल्टीप्लाई करो रिजल्ट जीरो ही होता है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे आते हैं अब। अब ये वाला डेसिमल पॉइंट हटाने के लिए ना पूरे के पूरे इक्वेशन को टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। आप इक्वेशन को, quadratic इक्वेशन को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई और किसी भी नंबर से डिवाइड कर सकते हो, ऐसा करने से इक्वेशन के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो पूरी इक्वेशन को ना टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो टेन से मल्टीप्लाई करने पे ये डेसिमल पॉइंट एक स्टेप आ गया जाएगा, ये minus twenty five x square बन जाएगा। यहाँ पर भी टेन से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर भी टेन से मल्टीप्लाई किया, तो ये टू फिफ्टी एक्स बन गया, माइनस टू फिफ्टी एक्स। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, ये फिफ्टीन थाउजेंड है, वो भी ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो जाता है, और टू हंड्रेड फिफ्टी वो भी ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो जाता है। तो पूरी की पूरी इक्वेशन को ना ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर रहे हैं। जब भी इक्वेशन किसी भी नंबर से डिवाइड हो रही हो तो डिवाइड कर देना चाहिए। डिवाइड करने से नंबर छोटे हो जाते हैं और छोटे नंबर्स में कैलकुलेशन करना आसान काम होता है। तो अगले स्टेप में क्या कर रहे हैं, पूरी की पूरी इक्वेशन को ना ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर रहे हैं। तो देखो ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करने पे ये ट्वेंटी फाइव हट जाएगा, सिर्फ माइनस का एक्स स्क्वायर बचा। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करो तो सिक्स हंड्रेड बचेगा, और टू फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो माइनस टेन एक्स बचता है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखो अब इक्वेशन को ना स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। पहले स्क्वायर वाले टर्म को लिखा है, उसके बाद एक्स वाले टर्म को लिखा है, और जो कांस्टेंट टर्म थी ना सिक्स हंड्रेड, इसको लास्ट में लिख दिया। तो ये हमारी इक्वेशन अब स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर आ गई है। फर्स्ट टर्म की तरफ ध्यान दो, माइनस एक्स स्क्वायर, ये जो एक्स स्क्वायर वाली टर्म है ना उसके आगे माइनस का साइन नहीं होना चाहिए। तो पूरी इक्वेशन को ना माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सबके साइन चेंज हो जाते हैं। तो ये हमारी इक्वेशन बन गई है x square plus ten x minus six hundred is equal to zero. अब ये हमारी quadratic इक्वेशन बन गई है। अब इस quadratic इक्वेशन को सॉल्व करके हम x की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं।
तो ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई थी x square plus ten x minus six hundred is equal to zero. अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करके भी सॉल्व कर सकते हो या स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म उस टेक्निक को यूज करके भी सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना हम स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म कर देते हैं क्योंकि उससे बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब आपने ना दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस सिक्स हंड्रेड आना चाहिए। दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आना चाहिए, माइनस सिक्स हंड्रेड आना चाहिए। मल्टीप्लाई करने के बाद ना वही आना चाहिए जो कांस्टेंट टर्म को एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करके आता है। यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर के आगे कोई नंबर तो है नहीं, तो जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, तो माइनस सिक्स हंड्रेड को वन से मल्टीप्लाई करो तो माइनस सिक्स हंड्रेड ही आता है। और ऐड करने के बाद प्लस टेन आना चाहिए, जो मिडिल टर्म का कोफिशिएंट होता है ना, ऐड करने के बाद वही आना चाहिए। अब आपने दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको ऐड करो तो टेन आए और उनको मल्टीप्लाई करो तो माइनस सिक्स हंड्रेड आए। तो थर्टी और माइनस ट्वेंटी, ये वाले नंबर्स इन दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हैं। देखो थर्टी और माइनस ट्वेंटी, अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो टेन आ जाएगा, और थर्टी को माइनस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करो तो माइनस सिक्स हंड्रेड आता है। तो थर्टी और माइनस ट्वेंटी ये नंबर्स इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं ना, तो अगले स्टेप में हम मिडिल टर्म को, बीच वाले टर्म को स्प्लिट कर देंगे। ये जो टेन एक्स है ना, टेन एक्स को ब्रेक करके आपने thirty x minus twenty x ऐसे लिख देना है। देखो यहाँ पर तो ना देखकर ही पता चल रहा था, अगर आपको ना पता चले ना कि नंबर्स कौन से हैं, तो ये मल्टीप्लाई करके जो आते हैं ना, आपने इसकी ना प्राइम फैक्टराइजेशन कर देनी है, वहाँ से आपको हिंट मिल जाएगा। तो देखो ये वाली जो मिडिल टर्म थी ना हमारी टेन एक्स, इसको हमने स्प्लिट कर दिया, thirty x minus twenty x ऐसे लिख दिया। ये देखो एक्स स्क्वायर का x square as it is, ये टेन एक्स को आप thirty x minus twenty x ऐसे लिखोगे और लास्ट में माइनस सिक्स हंड्रेड का minus six hundred as it is. यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। अब पहले जो फर्स्ट टू टर्म्स है ना, फर्स्ट टू टर्म्स में से जो कॉमन आ रहा है वो आपने कॉमन लेना है। तो एक्स स्क्वायर और थर्टी एक्स, यहाँ से हम एक्स कॉमन ले सकते हैं। तो एक्स कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में एक्स प्लस थर्टी बचेगा। फिर जो लास्ट वाली टू टर्म्स हैं, लास्ट वाले टू टर्म्स में देखो एक तो माइनस का साइन कॉमन ले सकते हैं और ये वाले ट्वेंटी भी कॉमन ले सकते हैं। तो लास्ट टू टर्म्स में से हमने माइनस ट्वेंटी कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर भी ब्रैकेट में एक्स प्लस थर्टी बच रहा है। अब देखो यहाँ पर भी एक्स प्लस थर्टी है, यहाँ पे भी एक्स प्लस थर्टी है। अगले स्टेप में आपने इस एक्स प्लस थर्टी को ही कॉमन लेना है, तो यहाँ से एक्स और ये वाला माइनस ट्वेंटी ये अगली ब्रैकेट में बचेंगे। क्लियर हो गया। तो x plus thirty into x minus twenty is equal to zero, यहाँ तक हम पहुँच गए। अब दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करके जीरो आ रहा है, ऐसा सिर्फ और सिर्फ तब हो सकता है जब उन दोनों में से किसी एक की वैल्यू जीरो, तो या तो ये x प्लस थर्टी इसकी वैल्यू जीरो होगी या फिर x माइनस ट्वेंटी इसकी वैल्यू जीरो होगी। तो अगले स्टेप में आपने इन दोनों को अलग अलग से जीरो के इक्वल पुट करना है। तो आप लिखोगे इधर x plus thirty is equal to zero और x minus twenty is equal to zero.
यहाँ से ये थर्टी को राइट हैंड साइड पे भेजो तो x की वैल्यू माइनस थर्टी आ रही है। ये जो x की वैल्यू माइनस थर्टी आ रही है ना, इस वाली वैल्यू को हमें रिजेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि x हमने स्पीड माना हुआ था और स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता, डिस्टेंस नेगेटिव नहीं हो सकता, स्पीड भी नेगेटिव नहीं हो सकती, एज भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। तो सेकंड केस, यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू ट्वेंटी आ रही है, तो ये सही है, ये हमारा आंसर है। तो जाते समय जो स्पीड है ना वो होगी ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। तो लास्ट में फिर आप अपना आंसर ऐसे लिखोगे, x की वैल्यू हमारे ट्वेंटी आई थी ना, तो आप लिखोगे speed during forward journey is equal to twenty kilometre per hour. Forward journey के टाइम पे जो स्पीड है वो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर है। And speed during return journey, return journey की स्पीड x प्लस टेन थी, तो x की वैल्यू तो ट्वेंटी आई है ना, ट्वेंटी में टेन ऐड करो तो वो थर्टी आ जाता है। तो रिटर्न जर्नी के टाइम पे जो स्पीड है वो थर्टी किलोमीटर पर आवर है। हमसे यही पूछा जा रहा था कि फॉरवर्ड जर्नी के टाइम पे कितनी स्पीड है और रिटर्न जर्नी के टाइम पर कितनी स्पीड है। तो twenty kilometre per hour and thirty kilometre per hour, this is the answer. Next question पे आते हैं। The roots of the quadratic equation a minus b x square plus b minus c x plus c minus a is equal to zero are equal. Prove that two a is equal to b plus c. देखो इस क्वेश्चन में ना ये हमें एक quadratic इक्वेशन दे रखी है और साथ में आपको ये भी बताया हुआ है कि इस quadratic इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल है और हमने ये प्रूव करना है two a is equal to b plus c, इस इक्वेशन को हमने प्रूव करना है। देखो किसी भी quadratic इक्वेशन के रूट्स अगर आपस में एक दूसरे के इक्वल है, ऐसा सिर्फ और सिर्फ तब होता है जब डिस्क्रिमिनेंट डी की वैल्यू जीरो के इक्वल होती है। The roots of a quadratic equation are equal only when discriminant d is equal to zero. और d का फॉर्मूला होता है b square minus four a c. तो ये वाली जो टर्म है ना b square minus four a c, इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल होगी। यहाँ से हमें अपनी इक्वेशन बनानी पड़ेगी। यहाँ पे ए, बी और सी कोफिशिएंट्स होते हैं। जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ना, एक्स स्क्वायर के आगे ये जो टर्म लिखी हुई है ए माइनस बी, ये कैपिटल ए की वैल्यू है। जो एक्स का कोफिशिएंट है बी माइनस सी, ये बी की वैल्यू है। और ये वाली जो कांस्टेंट टर्म है सी माइनस ए, ये कैपिटल सी की वैल्यू है। देखो जो हमें इक्वेशन दे रखी थी उसके अंदर स्मॉल ए, स्मॉल बी और स्मॉल सी वो तो यूज हो गया था ना, इसलिए b square minus four a c के अंदर हमने जान के कैपिटल लेटर्स को यूज किया है, कैपिटल बी, कैपिटल ए और कैपिटल सी को यूज किया है, ताकि इनको आप इक्वेशन के अंदर जो कोफिशिएंट्स दे रखे हैं उनके साथ मिक्सअप ना कर दो। क्लियर हो गया? तो यहाँ पे बी, ए और सी की रिस्पेक्टिव वैल्यूज पुट करनी है, वहाँ से हमारी इक्वेशन बन जाएगी। उस इक्वेशन को सॉल्व करके हम ये प्रूव कर देंगे कि two a is equal to b plus c. Question clear हो गया? आगे चलते हैं, सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं।
देखो आप अपने आंसर में ना सबसे पहले तो जो आपको quadratic इक्वेशन दे रखी है उस quadratic इक्वेशन को लिखोगे, a minus b x square plus b minus c x plus c minus a is equal to zero. ये इक्वेशन हमें दे रखी थी। फिर हमें ये भी बताया हुआ है कि roots of given quadratic equation are equal, इस इक्वेशन के रूट्स आपस में इक्वल है। रूट्स तब इक्वल होते हैं जब डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जीरो होती है, मतलब b square minus four a c वो जीरो के इक्वल होना चाहिए। ये क्लियर हो गया आपको? बस अब वैल्यूज पुट करनी है। ये कैपिटल बी की वैल्यू ये है, जो एक्स का कोफिशिएंट होता है ना, ये बी माइनस सी, ये कैपिटल बी की वैल्यू है। तो बी की जगह पे आप ये बी माइनस सी पुट करोगे, ऊपर स्क्वायर है तो आपने भी स्क्वायर लगाना है। माइनस फोर का minus four as it is. अभी कैपिटल ए की वैल्यू ये है, ए माइनस बी, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो ए की वैल्यू होती है, ए माइनस बी, और ये जो सी है, ये जो कॉन्स्टेंट टर्म है ना, ये सी की वैल्यू है, तो ये सी माइनस ए ये कैपिटल सी की जगह पे आएगा। तो ये हमने बी की, ए की और सी की रिस्पेक्टिव वैल्यूज पुट कर दिया। तो हमारे पास अभी इक्वेशन बन गई है। अब इक्वेशन को आगे आपने सिंप्लीफाई करना है। तो लास्ट स्टेप के अंदर हमने ये वाली इक्वेशन बना ली थी। अब इस इक्वेशन को ना आगे सिंप्लीफाई करते हैं। पहले तो ये b माइनस सी का होल स्क्वायर आपने ओपन करना है। A माइनस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus two a b. तो वो वाले आइडेंटिटी को यूज़ करके ना ये हमने यहाँ पे ब्रैकेट्स ओपन कर दिए हैं। ये माइनस फोर का minus four as it is, और ये ए माइनस बी और सी माइनस ए, इन दोनों को आपस में आपने मल्टीप्लाई कर लिया। पहले ए से सी और माइनस ए को मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस बी से भी इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपने यहाँ पे लिख दिया। तो इतना क्लियर हो गया, हम यहाँ तक पहुँच गए। अब, अब देखो ये बाहर माइनस फोर है ना, तो इस ब्रैकेट के अंदर जितने टर्म्स हैं उन सबको आपने माइनस फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो अगले स्टेप में माइनस फोर से इन सारे टर्म्स को मल्टीप्लाई कर दिया। क्लियर हो गया? ये माइनस साइन था ना, तभी अंदर सबका साइन चेंज हो गया है। तो मल्टीप्लाई करके आप यहाँ तक पहुँच जाओगे। अब ध्यान से देखो, अगले स्टेप में ना रीअरेंज करना है, पहले स्क्वायर वाले टर्म्स को लिखना है। ये देखो फोर ए स्क्वायर, पहले उसको लिखा, फिर बी स्क्वायर को लिखना है, फिर सी स्क्वायर को लिखना है। तो ये बी स्क्वायर और सी स्क्वायर को लिखा, इतना क्लियर हुआ। पहले स्क्वायर वाले टर्म्स को लिखा है, उसके बाद फिर आगे वाले टर्म्स को लिखेंगे। ये देखो माइनस फोर ए बी, तो ये इसको लिखा हमने माइनस फोर ए बी। अभी देखो फोर बी सी यहाँ पे है और माइनस टू बी सी यहाँ पे है। देखो यहाँ पर भी बी सी है, यहाँ पर भी वेरिएबल बी सी है। जब वेरिएबल सेम होता है ना तो आगे वाले कोफिशिएंट्स ऐड हो जाते हैं, तो ये फोर और माइनस टू ऐड होके सिर्फ ये टू रह जाता है। तो इन दोनों को सिंप्लीफाई करके ये वाला टू बी सी बना, और लास्ट में माइनस फोर ए सी था तो ये लास्ट में माइनस फोर ए सी को लिखा। क्लियर हो गया ये अगले स्टेप में कैसे रीअरेंज किया है। यहाँ से अगले स्टेप में पहले तो स्क्वायर वाले टर्म्स को लिखा, पहले ए को, फिर बी को, फिर सी को, मतलब फोर ए स्क्वायर, फिर बी स्क्वायर, फिर सी स्क्वायर। उसके बाद ए बी वाली टर्म, फिर बी सी वाली टर्म, फिर ए सी या सी ए वाली टर्म को लिखा। और यहाँ पर भी बी सी था, यहाँ पर भी बी सी था। जब वेरिएबल सेम होता है तो आगे वाले कोफिशिएंट्स ऐड हो जाते होते हैं, तो वैसा करने से ये प्लस टू बी सी बच गया था इन दोनों को सिंप्लीफाई करके।
अब अगला स्टेप जो है ना वो सुपर इंपॉर्टेंट है। अब अगले स्टेप में आइडेंटिटी यूज करनी है रिवर्स डायरेक्शन के अंदर। ये देखो, आपको ये पता है ना, x plus y plus z का होल स्क्वायर क्या होता है? X plus y plus z का होल स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. X plus y plus z का होल स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. इस आइडेंटिटी को यूज करेंगे रिवर्स डायरेक्शन में। मतलब ये हमें दे रखा है, देखो पहले तीन स्क्वायर वाले टर्म्स है, x square y square z square, फिर ये तीन ऐसी टर्म्स है एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स वाली। यहाँ पर भी तो ऐसा ही है, पहले तीन स्क्वायर वाले टर्म्स है a square b square c square, और उसके बाद तीन दूसरे टर्म्स है जिसमें ए बी, बी सी और सी आ रहा है। तो रिवर्स डायरेक्शन के अंदर हम आइडेंटिटी को यूज कर रहे हैं, मतलब इस तरह से इस डायरेक्शन में जा रहे हैं। क्लियर हुआ? तो अगले स्टेप में आइडेंटिटी ऐसे बनेगी। ये देखो, इसकी तरफ ध्यान से देखो, ये किसका होल स्क्वायर है? ये फोर ए स्क्वायर लिखा हुआ है ना, ये टू ए का होल स्क्वायर है। तो यहाँ पे पहले तो ना टू ए लिखोगे। ये किसका स्क्वायर है? बी स्क्वायर, ये बी का स्क्वायर है तो सिर्फ बी आएगा। और ये सी स्क्वायर, ये किसका स्क्वायर है? सिर्फ सी का स्क्वायर है ना, तो यहाँ पे सिर्फ सी आएगा। अब इन तीनों में से ना कौन सी टर्म पॉजिटिव होगी, कौन सी टर्म नेगेटिव होगी, उसे भी जज करना होता है। देखो यहाँ पे ये वाले टर्म नेगेटिव है ना, इस वाले टर्म में ध्यान से देख के बताओ वेरिएबल कौन कौन सा है। यहाँ पे वेरिएबल ए और बी है। फिर दूसरी नेगेटिव टर्म ये वाली है माइनस फोर ए सी, यहाँ पे वेरिएबल कौन सा है? ए और सी। कौन सा वेरिएबल ऐसा है जो कि कॉमन है? ये देखो ये वाली जो नेगेटिव टर्म है उसके अंदर भी ए आ रहा है, और ये वाली जो नेगेटिव टर्म है उसके अंदर भी ए आ रहा है। मतलब ये जो ए वाली टर्म है ना, इसके आगे माइनस का साइन आएगा, इसी की वजह से ये दोनों टर्म्स यहाँ पे नेगेटिव हो रही हैं, तो ये इसका होल स्क्वायर ये बन जाएगा। तो रिवर्स डायरेक्शन में ये वाली आइडेंटिटी को यूज किया हमने, तो ये four a square plus b square plus c square minus four a b plus two b c minus four a c. अगले स्टेप में इसकी जगह पे आप ये लिखोगे minus two a plus b plus c का होल स्क्वायर। जब नंबर्स, जब ये ए बी सी की फॉर्म में होते हैं ना, तो आइडेंटिटी एक्स वाई जेड की फॉर्म में लिखनी होती है। अगर क्वेश्चन के अंदर एक्स वाई जेड की फॉर्म के अंदर होता तो आइडेंटिटी हम ए बी सी की फॉर्म में लिखते हैं। यहाँ से अगले स्टेप में आप ये लिखोगे, और ये कैसे बना है वो समझ आया आपको? आपने बस ये देखना है कि जो फर्स्ट टर्म है ये किसका स्क्वायर है। ये जो फोर ए स्क्वायर है ये टू ए का स्क्वायर होता है, तो आपने बस टू ए को लिखना है, स्क्वायर नहीं लिखना। ये वाली जो टर्म है ये, ये किसका स्क्वायर है? ये बी स्क्वायर, वो बी का स्क्वायर होता है ना, तो यहाँ पे बी आएगा। अब ये वाली जो टर्म है ये किसका स्क्वायर है? ये सी का स्क्वायर है, तो यहाँ पे सी आएगा। फिर अब देखना होता है कि इन तीनों में से कौन सी टर्म नेगेटिव है।
वो ऐसे पता चलेगा। ये माइनस फोर ए बी उसके अंदर भी ए आ रहा है, और माइनस फोर ए सी उसके अंदर भी ए आ रहा है। तो जो नेगेटिव टर्म के अंदर जो वेरिएबल कॉमन होता है उसी के आगे माइनस का साइन आता होता है। तो यहाँ पे ए कॉमन है ना, देखो ए यहाँ पे भी आ रहा है और ए यहाँ पर भी आ रहा है, तो इसका मतलब ए वाली टर्म ही नेगेटिव होगी। क्लियर हुआ ये कैसे बना? तो ये वाली जो हमारी इक्वेशन थी ना, अगले स्टेप में हमने रिवर्स डायरेक्शन में आइडेंटिटी को यूज करके ये बना लिया। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे हम कैसे पहुंचे हैं। बस उसके बाद तो आगे आसान है। Taking square root on both sides, left hand side पे आप स्क्वायर रूट लोगे तो ये वाला स्क्वायर हट जाएगा, सिर्फ minus two A plus B plus C बचेगा। और राइट हैंड साइड पे जीरो का स्क्वायर रूट लो, वो तो जीरो ही होता है। तो यहाँ तक पहुँच गए। अभी जो माइनस टू ए वाली टर्म है इसको राइट हैंड साइड पे भेजो तो ये प्लस का टू ए हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। तो two A is equal to B plus C, hence proved. यही हमने प्रूव करना था। ये टू ए को लेफ्ट हैंड साइड पे लिखो, बी प्लस सी को राइट हैंड साइड पे लिखो, या ऐसे लिखो, एक ही बात है। तो बस लास्ट में लिख देना हेंस प्रूव्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, three consecutive natural numbers. Consecutive numbers वो होते हैं जो कि काउंटिंग के अंदर ना एक के बाद एक आते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे फाइव, फाइव के बाद काउंटिंग के अंदर सिक्स आता है, सिक्स के बाद सेवन आता है, तो फाइव सिक्स सेवन ये तीनों कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। कोई और एग्जाम्पल आपका ये होगा जैसे टेन, टेन के बाद इलेवन आता है, इलेवन के बाद ट्वेल्व आता है, तो टेन इलेवन ट्वेल्व ये तीनों भी कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। Three consecutive natural numbers are such that the square of the middle number exceeds the difference of the squares of the other two by sixty. देखो यहाँ पे ना एक ही लाइन के अंदर काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन दे दी है। पहले तो आपको ये बता दिया कि तीन नंबर्स हैं और तीनों के तीनों नंबर्स कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। अब कौन से नंबर्स की बात हो रही है हमें क्या पता, तो पहला नंबर हम एक्स मान लेते हैं। अगर पहला नंबर एक्स है तो next number x plus one होगा और अगला नंबर फिर एक्स प्लस टू होगा, क्योंकि ये तीनों कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स वो होते हैं जो कि काउंटिंग के अंदर एक के बाद एक आते होते हैं। तो ये हमारे नंबर्स हो गए। अब ये बताया हुआ है the square of the middle number, ये जो बीच वाला नंबर है ना, बीच वाले नंबर का अगर आप स्क्वायर करो तो it exceeds the difference of the squares of the other two by sixty. बीच वाले नंबर का अगर आप स्क्वायर कर दो तो उसकी वैल्यू, ये जो बाकी के दो नंबर है ना, उनका स्क्वायर करके डिफरेंस लो, उससे भी सिक्सटी यूनिट्स ज़्यादा है। यहाँ से हमारी कंडीशन बनेगी, ये जो बीच वाला नंबर है एक्स प्लस वन, अगर हम इस नंबर का स्क्वायर कर दें तो इसकी जो वैल्यू है वो बाकी के जो दो नंबर्स हैं उनके स्क्वायर्स का डिफरेंस लेना पड़ेगा। ये देखो जो बड़ा नंबर है ना, बाय कॉमन सेंस, इसी के स्क्वायर में से छोटे वाले नंबर को, छोटे वाले नंबर के स्क्वायर को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक सेकेंड इनको हटा दे।
ये जो बड़े वाला नंबर है इसका स्क्वायर, उसमें से इस वाले दूसरे नंबर का स्क्वायर माइनस किया, ये ये डिफरेंस ऑफ स्क्वायर्स हो गया। Difference of squares of other two, इससे भी सिक्सटी यूनिट्स ज़्यादा है, तो यहाँ पे प्लस सिक्स के करना पड़ेगा। क्लियर हुआ? दोबारा से बताता हूँ। ये देखो क्वेश्चन के अंदर जो लिखा हुआ है ना इंग्लिश के अंदर, उसी को आपने बस मैथमेटिकल फॉर्म में लिख देना है। The square of the middle number, ये जो बीच वाला नंबर है उसका स्क्वायर, तो हम भी यहाँ पे लिखते हैं एक्स प्लस वन का स्क्वायर, ये हमारा मिडल नंबर का स्क्वायर हो गया। Exceeds the difference of the squares of other two, ये जो बाकी के दो नंबर्स हैं इन दोनों के स्क्वायर का डिफरेंस। अब x और x प्लस टू में से ये वाला नंबर बड़ा होगा ना, तो बड़े वाले नंबर के स्क्वायर में से ही छोटे वाले नंबर के स्क्वायर को माइनस करेंगे बाय कॉमन सेंस। ये हो गया difference of the squares of other two. Difference का मतलब सब्ट्रैक्ट करना है बाकी के जो दो नंबर्स हैं उनके स्क्वायर्स को, और जो मिडल नंबर है उसका स्क्वायर सिक्सटी यूनिट ज़्यादा है इनके स्क्वायर के डिफरेंस से, तो यहाँ पे प्लस सिक्स की और आएगा। क्लियर हुआ? तो ये हमारी इक्वेशन बन गई है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करके हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं। चलो आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया ना, आगे चलते हैं सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। तो आप अपने आंसर में ऐसे लिखोगे, let the numbers be x, x plus one and x plus two, ये हमारे तीन कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स हो गए हैं। उसके बाद जो हमें कंडीशन दे रखी है ना अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, उससे हमने ये वाली इक्वेशन बना लिया है। ये देखो, the square of the middle number, तो ये जो बीच वाला नंबर था x plus one, middle number का हमने स्क्वायर कर दिया, x प्लस वन का square exceeds the difference of squares of other two, ये जो बाकी के दो नंबर्स हैं, ये वाला x और ये वाला x प्लस टू, ये जो बाकी के दो नंबर है ना उनके स्क्वायर का डिफरेंस, ये देखो डिफरेंस ऑफ स्क्वायर्स, डिफरेंस का मतलब है कि सब्ट्रैक्ट करना है, नंबर्स को नहीं सब्ट्रैक्ट करना, स्क्वायर करने के बाद जो बनेगा ना उसे सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये x प्लस टू का भी स्क्वायर करना है और ये x का भी स्क्वायर करना है, स्क्वायर करने के बाद आपने इनका डिफरेंस लेना है, उससे भी सिक्स की यूनिट ज़्यादा है तो यहाँ पे प्लस सिक्स की आएगा। ये लिखा हुआ था ना एक्सीड्स लास्ट में बाय सिक्स की, जो बीच वाला नंबर है उसका स्क्वायर बाकी के जो दो नंबर हैं उनके स्क्वायर के डिफरेंस से सिक्सटी यूनिट्स ज़्यादा है, तो वहाँ से ये हमारी इक्वेशन बन गई है। ये वाली इक्वेशन कैसे बनी वो आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि आगे तो बस इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करना है और x की वैल्यू निकाल लेनी है। ये वाला स्टेप आपको क्लियर हो गया ना कि ये इक्वेशन कैसे बनी है। चलो अब इसको आगे सॉल्व करते हैं और x की एग्जैक्ट वैल्यू निकालते हैं।
तो ये हमारी इक्वेशन बन गई थी। अब इस इक्वेशन को आगे सॉल्व करते हैं। ये x प्लस वन का होल स्क्वायर, हमने ब्रैकेट्स ओपन कर दिए हैं। A प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b, उस आइडेंटिटी को यूज करके ब्रैकेट्स ओपन करी। राइट हैंड साइड पर भी x प्लस टू का होल स्क्वायर उसे एक्सपैंड कर दिया, आइडेंटिटी यूज किया है, a प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b. ये माइनस एक्स स्क्वायर का माइनस एक्स स्क्वायर और लास्ट में प्लस सिक्स के का प्लस सिक्स के एज इट इज. तो यहाँ तक पहुँच जाओगे ना, आई होप आप ये ब्रैकेट्स तो आसानी से ओपन कर लोगे। अब आगे इसको सिंप्लीफाई करते हैं। X square plus one plus two x, left hand side पर कोई चेंज नहीं है, वो एज इट इज लिखा। ये देखो, ये वाला एक्स स्क्वायर और ये वाला माइनस का एक्स स्क्वायर, ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे। तो ये एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर तो कैंसिल आउट हो गया। फिर अब ये फोर एक्स उसे एज इट इज लिखा और ये फोर प्लस सिक्स की ऐड होके सिक्स की फोर बन गया। तो यहाँ तक क्लियर हुआ। आगे आते हैं। अब पहले स्क्वायर वाले टर्म को लिखना है तो एक्स स्क्वायर का x square as it is रहेगा। फिर एक्स वाले टर्म्स को लिखना होता है तो यहाँ पे टू एक्स है ना, टू एक्स का टू एक्स और ये फोर एक्स को भी आप लेफ्ट हैंड साइड पे ले आओ तो साइन चेंज हो गया, माइनस का फोर एक्स हो गया। उसके बाद नंबर्स को लिखना होता है। ये लेफ्ट हैंड साइड पे प्लस वन था ना, तो वो ये रहा प्लस वन, और ये सिक्स की फोर को भी आप लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आओगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का सिक्स की फोर हो गया। क्लियर हुआ? हम सारे के सारे टर्म्स को ना लेफ्ट हैंड साइड पर ले गए हैं। अभी एक्स स्क्वायर का x square as it is, ये two x minus four x ये सिंप्लीफाई होकर माइनस का टू एक्स बचेगा, और सिक्स की फोर ये वन माइनस सिक्स की फोर ये सिंप्लीफाई होकर माइनस सिक्स की थ्री बच जाता है। तो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, x square minus two x minus six की थ्री इज इक्वल टू जीरो. अब आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को यूज करके भी सॉल्व कर सकते हो, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे मैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से सॉल्व कर रहा हूँ। अब आपने ना दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस सिक्स की थ्री आना चाहिए। मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आना चाहिए? माइनस सिक्स की थ्री आना चाहिए। मल्टीप्लाई करने के बाद वही आना चाहिए जो ये कांस्टेंट टर्म को एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करके आता है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर के आगे कोई भी नंबर तो है नहीं, तो जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, तो वन को माइनस सिक्स की थ्री से मल्टीप्लाई करो तो माइनस सिक्स की थ्री ही आता है। और ऐड करने के बाद माइनस टू आना चाहिए जो एक्स का कोफिशिएंट होता है। तो आपने दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको ऐड करने के बाद माइनस टू आए और मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस सिक्स की थ्री आए। तो ये देखो माइनस नाइन और सेवन, ये दो ऐसे नंबर हैं जो इन दोनों कंडीशंस को फुलफिल कर रहे हैं। माइनस नाइन और सेवन को ऐड करोगे तो माइनस टू बनेगा और माइनस नाइन को सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस सिक्स की थ्री बनेगा। तो अगले स्टेप में ना ये जो बीच वाली टर्म है माइनस टू एक्स, इसको हम स्प्लिट कर देंगे, इसको ब्रेक कर देंगे, इसको ब्रेक करके माइनस नाइन एक्स और प्लस सेवन एक्स ऐसे लिखेंगे। क्लियर हो गया? चलो आगे चलते हैं, स्प्लिट करते हैं इसको।
तो लास्ट स्टेप के अंदर हम यहाँ तक पहुँच गए थे। अभी जो बीच वाली टर्म है ना माइनस टू एक्स, इसको हमने स्प्लिट कर दिया, इसको minus nine x plus seven x ऐसे लिख दिया। अब फर्स्ट टू टर्म्स में से एक्स कॉमन आ रहा है तो एक्स कॉमन लेके एक्स माइनस नाइन बचेगा। और जो जो लास्ट वाले टू टर्म्स है ना, यहाँ से सेवन कॉमन आ रहा है, यहाँ से सेवन कॉमन लो तो यहाँ पर भी ब्रैकेट में एक्स माइनस नाइन बचता है। अब एक्स माइनस नाइन यहाँ पर भी है और एक्स माइनस नाइन यहाँ पर भी है, तो अगले स्टेप में आप इस एक्स माइनस नाइन को भी कॉमन ले सकते हो। तो एक्स माइनस नाइन को कॉमन लेंगे तो यहाँ से ये वाला एक्स और ये सेकंड टर्म में से सेवन वो अगले ब्रैकेट में बच जाएगा। अब दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करके जीरो आ रहा है, ऐसा सिर्फ तब हो सकता है जब उन दोनों में से किसी एक की वैल्यू जीरो, तो या तो x minus nine इस टर्म की वैल्यू जीरो होगी या फिर x प्लस सेवन इस टर्म की वैल्यू जीरो होगी। तो अगले स्टेप में आपने एक एक करके इन दोनों को जीरो के इक्वल पुट करना है। आप ऐसे लिखोगे इधर x minus nine is equal to zero और x plus seven is equal to zero. अब इसको सॉल्व करते हैं, ये माइनस नाइन राइट हैंड साइड पे भेजो तो यहाँ से एक्स की वैल्यू नाइन आ जाती है। अगर एक्स की वैल्यू नाइन है तो एक्स प्लस वन की वैल्यू टेन होगी और एक्स प्लस टू की वैल्यू इलेवन होगी। तो ये हमारे नंबर्स बन गए हैं nine, ten and eleven. This is the answer. और ये जो दूसरा केस बना था x plus seven is equal to zero, यहाँ से एक्स की वैल्यू माइनस सेवन आ रही है, इस वाली वैल्यू को ना रिजेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ था थ्री कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स। जो माइनस सेवन है वो एक नेचुरल नंबर नहीं है, वो तो एक इंटीजर है। जो नेचुरल नंबर्स होते हैं ना उनके अंदर नेगेटिव नंबर्स नहीं आते, जीरो भी नहीं आता। जो काउंटिंग नंबर्स होते हैं ना वन टू थ्री फोर, उन्हें बोलते हैं नेचुरल नंबर्स। तो एक्स की वैल्यू माइनस सेवन आ रही है, माइनस सेवन एक नेचुरल नंबर नहीं है, तो इस वाली वैल्यू को रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो ये हमारा आंसर है nine ten and eleven, this is the answer. Next question पे आते हैं, the sum of a number and its positive square root is six by twenty five, find the number. देखो इस क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि एक ना नंबर है, तो अब हमें क्या पता कौन से नंबर की बात हो रही है, तो हम उस नंबर को एक्स मान लेते हैं। अब आपने इस नंबर के अंदर इसी नंबर के स्क्वायर रूट को ऐड कर देना है, तो आपने x के अंदर स्क्वायर रूट ऑफ x को ही ऐड कर देना है। ऐसा करने पे जो टोटल वैल्यू है ना वो सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी फाइव के इक्वल होती है। ये हमें क्वेश्चन में बताया हुआ है। अब यहाँ से हमने x की एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन क्लियर हुआ? ये देखो द सम, सम का मतलब है ऐड करना है, of a number and its positive square root. कोई एक नंबर है, अब हमें क्या पता कौन से नंबर की बात हो रही है, तो उस नंबर को हम x मान लेते हैं। तो इस नंबर के अंदर इसी नंबर के स्क्वायर रूट को अगर आप ऐड कर दो तो ऐसा करने पे जो वैल्यू है वो सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी फाइव के इक्वल होती है। तो यहाँ से हमारी कंडीशन बन जाएगी। अब इसको आपने ध्यान से आगे सॉल्व करना है और x की एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब आगे आते हैं, सॉल्यूशन के ऊपर चलते हैं।
तो आप अपने आंसर में ऐसे लिखोगे let the number be x. अब जिस नंबर की बात हो रही है ना, उस नंबर को हमने x मान लिया। फिर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि आपने x के अंदर x के ही स्क्वायर रूट को ऐड कर देना है। तो ऐसा करने पे जो टोटल वैल्यू है वो सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी फाइव के इक्वल होगा। ये देखो सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी फाइव हो जाता है, ये हमें क्वेश्चन में डायरेक्टली दे रखा है। तो x plus square root of x is equal to six upon twenty five. तो ये हमारी इक्वेशन बन गई है। अब ये इक्वेशन हमने बना तो ली है, लेकिन ये वाली इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन थोड़ी है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर ऐसे स्क्वायर रूट, वेरिएबल के ऊपर स्क्वायर रूट नहीं होता, नंबर के ऊपर स्क्वायर रूट हो सकता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर, लेकिन क्वाड्रेटिक इक्वेशन में वेरिएबल स्क्वायर रूट के अंदर नहीं हो सकता। और x की जो हाईएस्ट पावर है ना वो टू होनी चाहिए, वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर है वो टू होनी चाहिए, तभी इक्वेशन क्वाड्रेटिक होगी। तो हमें इस इक्वेशन को पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके लिए आप ये करोगे, let under root of x is equal to y. जो अंडर रूट ऑफ एक्स है उसकी वैल्यू कुछ ना कुछ तो होती होगी ना, तो उसको हम y मान लेते हैं। अगर आप अंडर रूट ऑफ एक्स को y मान लो तो यहाँ से x की वैल्यू फिर y स्क्वायर बन जाती है। ये देखो यहीं पर ही अगर आप स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करो ना, लेफ्ट हैंड साइड पे अगर आप स्क्वायर करोगे तो ये रूट हट जाएगा, सिर्फ x बचेगा, और राइट हैंड साइड पे स्क्वायर करोगे तो y का स्क्वायर होके वो y स्क्वायर बन जाएगा। तो क्लियर हुआ, अंडर रूट एक्स की जगह पे आपने y पुट करना है और x की जगह पे फिर आपने y स्क्वायर पुट करना है। ये देखो x की जगह पे हमने y स्क्वायर पुट किया और ये अंडर रूट ऑफ एक्स की जगह पे आपने y पुट कर दिया। ऐसा करने से अब ये वाली जो इक्वेशन है वो चेंज होके क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट हो गई है। अब ये वाली जो हमारी इक्वेशन है ना क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इस इक्वेशन को सॉल्व करके पहले हम y की वैल्यू निकालेंगे, फिर y की वैल्यू को यहाँ पे पुट करके इस वाली इक्वेशन को सॉल्व करके x की वैल्यू आएगी। आपको ये वाला स्टेप क्लियर हो गया ना कि यहाँ से आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाई कैसे है। अब इस इक्वेशन को, y वाली इक्वेशन को आगे सॉल्व करते हैं। तो हमारी इक्वेशन ये बन गई थी y square plus y is equal to six upon twenty five. अब इस इक्वेशन को आगे सिंप्लीफाई करते हैं। ये देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में ट्वेंटी फाइव है ना, इस डिनोमिनेटर को यहाँ से हटाने के लिए पूरी की पूरी इक्वेशन को हम ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो वाई स्क्वायर को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर बन गया। ये y into twenty five is equal to twenty five y, और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डिनोमिनेटर वाला ट्वेंटी फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ सिक्स बचेगा। तो पूरी इक्वेशन को आपने ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है। ऐसे करके आप यहाँ तक पहुँच जाओगे। बस अब इस सिक्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आओ तो इसका साइन चेंज हो जाएगा और ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, twenty five y square plus twenty five y minus six is equal to zero.
अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को भी यूज कर सकते हो या फिर स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ना स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से इसको सॉल्व कर रहा हूँ। अब ये देखो, जो कांस्टेंट टर्म है वो कौन सी है, माइनस सिक्स, और ये वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, ट्वेंटी फाइव। तो आपने ट्वेंटी फाइव को माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। तो ट्वेंटी फाइव को अगर आप माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस वन फिफ्टी आएगा। तो अब हमने ना दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस वन फिफ्टी आना चाहिए और ऐड करने के बाद ट्वेंटी फाइव आना चाहिए। जो बीच वाली टर्म होती है ना उसका कोफिशिएंट ट्वेंटी फाइव है ना, तो ऐड करने के बाद ट्वेंटी फाइव आना चाहिए। दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस वन फिफ्टी आना चाहिए और ऐड करने के बाद ट्वेंटी फाइव आना चाहिए। मल्टीप्लाई करने के बाद वही आना चाहिए जो जो कांस्टेंट टर्म है ना, कांस्टेंट टर्म को ये स्क्वायर वाली टर्म के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करके आता है। तो माइनस सिक्स और ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करो तो माइनस वन फिफ्टी आता है और ऐड करके वही आना चाहिए जो बीच वाली टर्म का कोफिशिएंट होता है। तो यहाँ पे ना थर्टी और माइनस फाइव, ये वाले नंबर्स इन दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हैं। देखो थर्टी के अंदर अगर आप माइनस फाइव को ऐड करोगे तो ऐड करने के बाद ये ट्वेंटी फाइव बनेगा, और थर्टी को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करो तो मल्टीप्लाई करके माइनस वन फिफ्टी आता है। तो ये नंबर्स इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं। तो अगले स्टेप में ये जो बीच वाली टर्म है ना ट्वेंटी फाइव वाई, इसको ब्रेक कर देना है। इसको ब्रेक करके आप लिखोगे thirty y minus five y. Clear हो गया? चलो अगले स्टेप पे चलते हैं। तो ये जो बीच वाली टर्म है ना ट्वेंटी फाइव वाई, इसको हमने स्प्लिट कर लिया, इसको thirty y minus five y ऐसे करके लिख लिया। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ये देखो जो फर्स्ट टू टर्म्स हैं उनमें से आपने फाइव वाई कॉमन लेना है। फर्स्ट टू टर्म्स में से फाइव वाई कॉमन लो तो फाइव वाई प्लस सिक्स बचता है। और जो लास्ट वाली टू टर्म्स है ना, यहाँ से आप माइनस वन कॉमन ले लो तो यहाँ पर भी फाइव वाई और ये वाला सिक्स बचेगा। तो फाइव वाई प्लस सिक्स यहाँ पर भी है, फाइव वाई प्लस सिक्स यहाँ पर भी है। तो अगले स्टेप में ये फाइव वाई प्लस सिक्स भी कॉमन ले सकते हैं। ये फाइव वाई प्लस सिक्स आप यहाँ से कॉमन लोगे तो ये फाइव वाई और यहाँ से माइनस वन ये दूसरे ब्रैकेट में बच जाएंगे। तो अब ये हमारे पास दो टर्म्स आ गए हैं, five y plus six into five y minus one is equal to zero. अब दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करके जीरो आ रहा है, तो या तो फर्स्ट टर्म जीरो के इक्वल होगी या फिर सेकंड टर्म जीरो के इक्वल होगी। तो अगले स्टेप में एक एक करके आपने इन दोनों टर्म्स को अलग अलग से जीरो के इक्वल पुट करना है और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है।
तो लास्ट स्टेप के अंदर हम यहाँ तक पहुँच गए थे। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। देखो five y plus six into five y minus one is equal to zero, दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करके जीरो आ रहा है, तो या तो फर्स्ट टर्म जीरो के इक्वल होगी या फिर ये वाली सेकंड टर्म जीरो के इक्वल होगी। तो अगले स्टेप में एक एक करके आपने इन दोनों को जीरो के इक्वल पुट करना है। इधर five y plus six is equal to zero और five y minus one is equal to zero. तो पहले फर्स्ट वाले केस को सॉल्व करते हैं। ये प्लस सिक्स को राइट हैंड साइड पे भेजेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का सिक्स हो गया। ये फाइव वाई के साथ मल्टीप्लिकेशन में उस तरफ आएगा तो डिवीजन में आ जाएगा। तो यहाँ से वाई की वैल्यू आ रही है माइनस सिक्स अपॉन फाइव, और जो वाई है उसे तो हमने अंडर रूट ऑफ एक्स माना हुआ था, तो वाई की जगह पे अंडर रूट ऑफ एक्स लिख देते हैं। तो अंडर रूट ऑफ एक्स की value minus six upon five आ रही है। इस वाली वैल्यू को ना हमें रिजेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर बोला गया था कि हमने पॉजिटिव स्क्वायर रूट लेना है, मतलब अंडर रूट एक्स की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए, वो वाली वैल्यू को कंसिडर करना है। यहाँ पे वैल्यू नेगेटिव आ रही है ना, इसलिए इसको रिजेक्ट कर रहे हैं। और रीजन आप ये दोगे rejected because under root of x is positive. Question के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि आपने एक्स का पॉजिटिव स्क्वायर रूट लेना है, लेकिन यहाँ पे तो वैल्यू नेगेटिव आ रही है, इसलिए इस वैल्यू को रिजेक्ट किया है। अब दूसरे केस को सॉल्व करते हैं। Five y minus one is equal to zero, minus one को राइट हैंड साइड पे भेजो प्लस वन हो जाएगा। ये फाइव वाई के साथ मल्टीप्लिकेशन में उस तरफ जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा। तो यहाँ से वाई की वैल्यू वन अपॉन फाइव आ रही है। वाई हमारा अंडर रूट ऑफ एक्स था, तो वाई की जगह पे अंडर रूट ऑफ एक्स लिखा, तो under root of x is equal to one upon five, ये वाली वैल्यू सही है। अब रूट हटाने के लिए स्क्वेयरिंग करनी पड़ेगी, आप चाहो तो लिख भी सकते हो स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स। तो लेफ्ट हैंड साइड पे स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, सिर्फ एक्स बचेगा, और राइट हैंड साइड पे स्क्वायर किया तो वन अपॉन फाइव का स्क्वायर होता है वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू वन अपॉन ट्वेंटी फाइव है। This is the answer. Next question पे आते हैं। The sum of two natural numbers is eight. दो नंबर्स हैं, अगर दोनों नंबर्स को आप ऐड करोगे तो ऐड करने के बाद एट आता है। Determine the numbers if the sum of their reciprocals is eight by fifteen. और अगर आप नंबर्स को पहले रेसिप्रोकल कर दो, रेसिप्रोकल करने के बाद अगर ऐड करोगे तो फिर वो एट अपॉन फिफ्टीन के इक्वल है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ना हमें दो वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। जो दो नंबर्स हैं उन्हें एक्स और वाई मानने की जरूरत नहीं है। पहला नंबर अगर आप एक्स मान लेते हो तो दूसरा नंबर एट माइनस एक्स हो जाएगा। जब भी आपको सम दे रखा हो ना, जैसे दो नंबर्स हैं उनको ऐड करके एक, एक आता है, तो पहला नंबर अगर एक्स है तो दूसरा नंबर एट माइनस एक्स हो जाएगा। बस अब इन दोनों को रेसिप्रोकल करके ऐड करेंगे तो वो एट अपॉन फिफ्टीन के इक्वल होगा। तो यहाँ से हम इक्वेशन बना लेते हैं। क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं, सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं।
तो आप अपने आंसर में ऐसे लिखोगे, let the numbers be x and eight minus x. पहला नंबर हमारा x हो गया और जो दूसरा नंबर है वो फिर एट माइनस एक्स हो गया। अब क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आप नंबर्स को रेसिप्रोकल करके ऐड करो तो वो एट अपॉन फिफ्टीन के इक्वल होता है। तो पहला नंबर हमारा x है, उसका रेसिप्रोकल किया वन अपॉन एक्स। दूसरा नंबर एट माइनस एक्स है, उसका भी रेसिप्रोकल किया वन अपॉन eight minus x. Reciprocal करने के बाद ऐड करें तो टोटल एट अपॉन फिफ्टीन के इक्वल है। तो ये हमारी इक्वेशन बन गई है। बस अब आपने इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करना है और सिंप्लीफाई करके x की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल लेनी है। अब अगले स्टेप में ना हमने एलसीएम लेना है। अगर आप एलसीएम ले लेते हो तो अच्छी बात है, अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो ये मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर x है और यहाँ पे डिनोमिनेटर एट माइनस एक्स है। इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है या डिफरेंट है? डिनोमिनेटर डिफरेंट है ना, तो एलसीएम के अंदर दोनों आएंगे, x भी आएगा और ये एट माइनस एक्स ये भी आएगा। उसके बाद यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर x है ना, डिनोमिनेटर से आपने एलसीएम को डिवाइड करना है। डिवाइड करने के बाद जो बच जाएगा उससे इस न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखना होता है। अब यहाँ पे डिनोमिनेटर x है ना, तो x से जब इस एलसीएम को डिवाइड करेंगे तो ये वाला x कैंसिल आउट हो जाएगा, ये एट माइनस एक्स बच जाएगा। एट माइनस एक्स को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है, इस एट माइनस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद एट माइनस एक्स ही बचेगा, तो उसको यहाँ पे लिखा। फिर बीच में प्लस का साइन है तो हमने भी प्लस का साइन डाला। उसके बाद अब यहाँ पे डिनोमिनेटर एट माइनस एक्स है ना, डिनोमिनेटर से इस एलसीएम को डिवाइड करना है। एट माइनस एक्स से डिवाइड करने पे ये एट माइनस एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ ये वाला एक्स बचेगा। इससे आपने न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखना है, तो एक्स को वन से मल्टीप्लाई करो तो वो एक्स के ही इक्वल है। क्लियर हुआ? राइट हैंड साइड पे एट अपॉन फिफ्टीन है तो राइट हैंड साइड पे एट अपॉन फिफ्टीन का eight upon fifteen as it is रहेगा। चलो एलसीएम कैसे लेना वो क्लियर हो गया ना आपको। तो हमने ये वाली इक्वेशन बता ली थी, अगले स्टेप में एलसीएम भी ले लिया था। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। देखो ये माइनस एक्स और ये प्लस एक्स, ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे तो न्यूमरेटर में सिर्फ ये वाला एट बचेगा। तो अगले स्टेप में सिर्फ एट लिखा। डिनोमिनेटर में आप इस एक्स को ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये एक एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बन जाता है। राइट हैंड साइड पे एक अपॉन फिफ्टीन का एक upon fifteen as it is. तो हम यहाँ तक पहुँच गए। अब देखो यहाँ पर भी न्यूमरेटर में एक है, यहाँ पर भी न्यूमरेटर में सिर्फ एक है, तो इस एक से आप इस वाले एक को कैंसिल आउट कर दो तो सिर्फ ये रह जाता है वन अपॉन एक x minus x square is equal to one upon fifteen. यहाँ तक क्लियर हो गया। तो लास्ट स्टेप के अंदर हम यहाँ तक पहुँच गए थे। उसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया। क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप यहाँ पे आ जाओगे, आसान है क्रॉस मल्टीप्लाई करना। अब सारे के सारे टर्म्स को ना लेफ्ट हैंड साइड पे ले आते हैं। ये माइनस एक्स स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आएंगे तो साइन चेंज हो गया, प्लस का एक्स स्क्वायर हो गया। ये एट एक्स को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आएंगे तो साइन चेंज हो गया, माइनस का एक एक्स हो गया, और फिफ्टीन तो पहले से ही लेफ्ट हैंड साइड पे था। तो अब ये हमारी इक्वेशन बन गई है।
अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को भी यूज कर सकते हो या स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे इस क्वेश्चन में मैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से सॉल्व कर रहा हूँ। तो आपने दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद 15 आना चाहिए और ऐड करने के बाद माइनस एट आना चाहिए। दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने के बाद क्या है, 15 आए, और अगर आप उन दोनों नंबर्स को ऐड करो तो ऐड करने के बाद माइनस एट आना चाहिए। तो माइनस फाइव और माइनस थ्री, ये दो ऐसे नंबर हैं जो इन दोनों कंडीशंस को ना फुलफिल करते हैं। माइनस फाइव और माइनस थ्री को अगर आप ऐड करोगे तो माइनस एट आएगा और माइनस फाइव को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करो तो प्लस फिफ्टीन आता है। तो ये जो माइनस एट एक्स है ना, इसको अगले स्टेप में ब्रेक कर देंगे, minus five x, minus five x और माइनस थ्री एक्स ऐसे लिख लेना है। ये देखो, ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी ना, ये वाली जो बीच वाली टर्म है मिडिल टर्म, इसको हमने स्प्लिट कर दिया। ये जो बीच वाली टर्म थी माइनस एट एक्स, इसको minus five x minus three x ऐसे लिख लिया। अब अगले स्टेप में फर्स्ट टू टर्म्स में से जो कॉमन आ रहा है उसे कॉमन लेना है और लास्ट टू टर्म्स में से भी जो कॉमन आ रहा है उसे आपने कॉमन लेना है। तो फर्स्ट टू टर्म्स में से x कॉमन लिया तो ब्रैकेट में x माइनस फाइव बचता है और लास्ट टू टर्म्स में से ये माइनस थ्री कॉमन लिया है तो यहाँ पर भी x माइनस फाइव बचेगा। देखो ये जो प्लस का साइन होता है ना, इसको आप ऐसे मान सकते हो कि ये दो माइनस के साइन से मिलकर बना हुआ है। तो एक माइनस का साइन आपने कॉमन ले लिया तो एक माइनस का साइन अंदर बचेगा। ये प्लस फिफ्टीन में से जब आप माइनस थ्री कॉमन लोगे ना तो ब्रैकेट के अंदर माइनस फाइव बचेगा। क्लियर हो गया? अब देखो x माइनस फाइव यहाँ पर भी है और x माइनस फाइव यहाँ पर भी है। अगले स्टेप में आपने इस x माइनस फाइव को कॉमन लेना है तो यहाँ से x और ये वाला माइनस थ्री ये अगले ब्रैकेट में आ जाएगा। अब दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करके जीरो आ रहा है, ऐसा सिर्फ तब हो सकता है जब उन दोनों में से किसी एक की वैल्यू जीरो, तो अगले स्टेप में आप या तो ये x माइनस फाइव को जीरो के इक्वल पुट करोगे और साथ में दूसरे केस में x माइनस थ्री को जीरो के इक्वल पुट करना है। अगले स्टेप में इन दोनों टर्म्स को अलग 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 से जीरो के इक्वल पुट करके x की वैल्यू निकालनी है। X minus five into x minus three is equal to zero, तो या तो फर्स्ट टर्म जीरो के इक्वल हो गई या फिर सेकंड टर्म जीरो के इक्वल हो गई। तो अगले स्टेप में आप लिखोगे इधर x minus five is equal to zero और x minus three is equal to zero. अब पहले इस वाले केस को सॉल्व करते हैं। ये माइनस फाइव को राइट हैंड साइड पे भेजो तो यहाँ से x की वैल्यू फाइव आ जाती है, तो पहला नंबर हमारा फाइव हो गया। दूसरा नंबर एट माइनस एक्स था, तो इस फाइव को एट में से माइनस करो तो दूसरा नंबर फिर हमारा थ्री आ जाता है। तो नंबर्स होंगे हमारे फाइव और थ्री। अब दूसरे केस पे आते हैं, यहाँ से माइनस थ्री को राइट हैंड साइड पे भेजो तो x की वैल्यू थ्री आ जाती है, और अगर x की वैल्यू थ्री है, x की वैल्यू थ्री है तो एट माइनस एक्स, एट में से थ्री को माइनस करो तो वो फाइव आ जाता है। तो नंबर्स थ्री और फाइव आ रहे हैं। यहाँ से भी नंबर्स वही आ रहे हैं, नंबर या तो फाइव और थ्री होगा या फिर थ्री और फाइव होगा। तो थ्री एंड फाइव और five and three, this is the answer. यही हमारे दोनों नंबर्स हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Find two positive numbers whose squares have the difference 48 and the sum of the numbers is 12। देखो अब इस क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि दो ऐसे पॉजिटिव नंबर्स आपने फाइंड करने हैं, उन नंबर्स के स्क्वायर्स का जो डिफरेंस है ना वो 48 होना चाहिए। मतलब पहले आपने नंबर्स का स्क्वायर करना है, दोनों नंबर को स्क्वायर करके उसके बाद आपने आपस में उन्हें सब्ट्रैक्ट करना है, तो ऐसा करने पे 48 आएगा। And sum of the numbers is 12। अगर आप उन दोनों नंबर्स को डायरेक्टली ऐड कर दो तो डायरेक्टली ऐड करने पे वो 12 के इक्वल है। अब यहाँ पे कौन से दो नंबर्स की बात हो रही है हमें क्या पता, तो जो पहला नंबर है ना, पहले नंबर को हम x मान लेते हैं, दो दूसरे नंबर को y मानने की जरूरत नहीं है, दूसरा नंबर हमारा 12 माइनस एक्स ही हो जाएगा। देखो क्वेश्चन की सेकंड लाइन में ये लिखा हुआ है ना, the sum of the numbers is 12, दोनों नंबर्स को ऐड करके 12 आता है। तो पहला नंबर अगर आप x मान लेते हो तो दूसरे नंबर को y लेने की जरूरत नहीं है, दूसरा नंबर हमारा 12 माइनस एक्स हो जाएगा। अब क्वेश्चन में ये भी बोला हुआ है कि इन नंबर्स को स्क्वायर करके अगर आप उनका डिफरेंस लो, मतलब स्क्वायर करने के बाद आपस में सब्ट्रैक्ट करो तो वो 48 के इक्वल है। तो ये पहले वाले नंबर का स्क्वायर करते हैं, दूसरे वाले नंबर का भी स्क्वायर करते हैं, स्क्वायर करके अगर इनको आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो 48 के इक्वल है। वहां से हम अपनी इक्वेशन बना लेंगे। क्वेश्चन क्लियर हो गया, चलो आगे चलते हैं, सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। तो आप अपने आंसर में ऐसे लिखोगे, let the numbers be x and 12 minus x. हमने अपने नंबर्स को ना x और 12 माइनस एक्स मान लिया। फिर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये पहले वाले नंबर का स्क्वायर किया, x का स्क्वायर कर दिया, दूसरे नंबर का भी स्क्वायर कर दिया, 12 माइनस एक्स का भी स्क्वायर कर दिया। नंबर्स को स्क्वायर करने के बाद अगर आप आपस में सब्ट्रैक्ट करो तो वो 48 के इक्वल है। ये हमें क्वेश्चन में दे रखा था। Find two positive numbers whose squares have the difference 48। दो नंबर्स ऐसे हमने निकालने थे जिनको स्क्वायर करके अगर आपस में सब्ट्रैक्ट करें तो वो 48 के इक्वल हो। आपको ये क्लियर हो गया ना कि ये वाली कंडीशन कैसे बनी है। बस अब इसको आगे सिंप्लीफाई करना है और x की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल लेनी है। ये देखो एक्स स्क्वायर का तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, ये बाहर माइनस है तो माइनस के साइन को रखा। अब ये 12 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, इस ब्रैकेट को ओपन करने के लिए ना यहाँ पे आइडेंटिटी को यूज करेंगे। A माइनस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus two a b. तो आइडेंटिटी को यूज करके ये ब्रैकेट ओपन कर दिया है। राइट हैंड साइड पे 48 का 48 एज इट इज। अगले स्टेप पे आते हैं, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर, 12 का स्क्वायर 144 होता है, एक्स स्क्वायर की जगह पे एक्स स्क्वायर ही रहेगा और इसको सिंप्लीफाई करके माइनस ट्वेंटी फोर एक्स आ जाता है। नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है, वेरिएबल को लास्ट में ऐसे लिख देना है। अब देखो ब्रैकेट के बाहर माइनस का साइन है ना, तो अंदर सबके साइन चेंज हो जाएंगे। ये minus one forty four x minus x square plus twenty four x is equal to forty eight. यहाँ तक क्लियर हो गया।
तो लास्ट स्टेप के अंदर ये वाली इक्वेशन बन गई थी। अब इस इक्वेशन को आगे सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पे देखो ये जो एक्स स्क्वायर और ये जो माइनस का एक्स स्क्वायर है, ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे। तो ये एक्स स्क्वायर से तो माइनस का एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट ही हो गया। ये ट्वेंटी फोर एक्स का twenty four x as it is लिखा, और ये जो माइनस का वन फोर्टी फोर था ना, इस नंबर को भी हमने राइट हैंड साइड पे भेज दिया। राइट हैंड साइड पे एक फोर्टी एट तो पहले से था, ये माइनस वन फोर्टी फोर को राइट हैंड साइड पे भेजेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, प्लस वन फोर्टी फोर हो जाएगा। Forty eight plus one forty four दोनों को ऐड करके वन नाइन्टी टू आता है। अब ये वाला जो ट्वेंटी फोर है ये एक्स के साथ मल्टीप्लिकेशन में है, ये दूसरी तरफ जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा। वन नाइन्टी टू को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करो तो डिवाइड करने के बाद एट आता है, तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू एट है। ये हमारा पहला नंबर आ गया, पहला नंबर हमारा एट है। दूसरा नंबर था फिर ट्वेल्व माइनस एक्स, तो एक्स की जगह पे एट पुट करो, ट्वेल्व में से एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर रह जाता है, तो एट एंड फोर ये हमारे दोनों नंबर्स हैं। This is the answer. Next question पे आते हैं। Sum of the areas of two squares is 640 metre square. देखो ना, दो स्क्वायर हैं, दोनों स्क्वायर के अगर एरियाज को ऐड करें तो एरियाज को ऐड करने के बाद 640 आता है। तो जो पहले वाला स्क्वायर है ना, पहले वाले स्क्वायर की साइड क्या होगी वो तो हमें पता नहीं है, तो पहले वाले स्क्वायर की साइड को हम एक्स मान लेते हैं। जो दूसरा स्क्वायर है, दूसरे स्क्वायर की साइड क्या होगी वो भी हमें पता नहीं है, तो दूसरे स्क्वायर की साइड को हम वाई मान लेते हैं। या आप ऐसे लिख सकते हो, let the side of bigger square be x and the side of smaller square be y. अब इनके एरियाज को ऐड करना है। ये पहले वाले स्क्वायर का एरिया होगा एक्स स्क्वायर और दूसरे वाले स्क्वायर का एरिया होगा वाई स्क्वायर। स्क्वायर का एरिया ये यही होता है ना, साइड स्क्वायर। तो इन दोनों को ऐड करके 640 आता है। ये हमारी एक इक्वेशन बन जाएगी। अब if the difference of their perimeter is 64, इन दोनों स्क्वायर्स के पेरीमीटर को अगर आपस में सब्ट्रैक्ट करें ना तो वो 64 के इक्वल है। पेरीमीटर का मतलब होता है length of the outer boundary. अब इस वाले कॉर्नर से स्टार्ट करो और एक पूरा चक्कर लगा के वापस यहाँ तक पहुँच जाओ, तो जितना डिस्टेंस आप कवर करोगे ना उसी को बोलते हैं पेरीमीटर। पेरीमीटर का मतलब length of the outer boundary. और स्क्वायर का पेरीमीटर होता है फोर मल्टीप्लाई बाय साइड, तो ये बड़े वाले स्क्वायर का पेरीमीटर होगा फोर मल्टीप्लाई बाय एक्स और ये छोटे वाले स्क्वायर का पेरीमीटर होगा फोर वाई। और ये देखो डिफरेंस, डिफरेंस का मतलब है इन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट करना है, तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद ये सिक्सटी फोर के इक्वल आता है। अब बाय कॉमन सेंस जो बड़े वाला स्क्वायर है ना उसी के पेरीमीटर में से छोटे वाले स्क्वायर के पेरीमीटर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर एक्स में से आपने फोर वाई को ही सब्ट्रैक्ट करना है, तो वो सिक्सटी फोर के इक्वल है। इस पूरी इक्वेशन को फोर से डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ से हमारे पास आएगा x minus y is equal to sixty four को डिवाइड करेंगे सिक्सटीन रह जाता है। तो ये हमारी दूसरी इक्वेशन बन गई। बस इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स और वाई के एग्जैक्ट वैल्यूज निकालनी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया आपको? आगे चलते हैं, सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं।
तो आप अपने आंसर में ऐसे लिखोगे, let the side of larger square be x, जो बड़े वाला स्क्वायर है ना उसके साइड को हमने एक्स मान लिया, and the side of smaller square be y, जो छोटे वाला स्क्वायर है उसकी जो साइड है उसे हमने वाई मान लिया। फिर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पहले जो एरियाज दे रखे हैं ना वहाँ से इक्वेशन ये बनेगी, x square plus y square is equal to six hundred forty. ये एक्स स्क्वायर बड़े वाले स्क्वायर का एरिया हो गया, ये वाई स्क्वायर ये छोटे वाले स्क्वायर का एरिया हो गया। दोनों के स्क्वायर्स, दोनों स्क्वायर्स के एरियाज को ऐड करो तो वो 640 के इक्वल है। This is equation number 1। और साथ में ये भी दे रखा था the difference of their perimeter is 64। उनके पैरामीटर्स को अगर आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे ना तो वो 64 के इक्वल है। तो बड़े वाले स्क्वायर का पैरामीटर होगा फोर एक्स और छोटे वाले स्क्वायर का पैरामीटर होगा फोर वाई। पैरामीटर का फॉर्मूला होता है फोर इंटू साइड। डिफरेंस लेना है इनका, सब्ट्रैक्ट करना है। बड़े वाले स्क्वायर के पैरामीटर में से छोटे वाले स्क्वायर के पैरामीटर को सब्ट्रैक्ट करो तो वो 64 के इक्वल है। इस पूरी इक्वेशन को 4 से डिवाइड कर रहे हैं तो x minus y is equal to sixteen बच जाता है। ये हमारी सेकंड इक्वेशन है। क्लियर हो गया ये दोनों इक्वेशंस कैसे बनी है। अब आगे चलते हैं, इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके x और y की एग्जैक्ट वैल्यू निकालते हैं। देखो ये वाली दो इक्वेशंस हमने बना ली थी, x square plus y square is equal to six hundred forty और ये x minus y is equal to sixteen. ये जो सेकंड इक्वेशन है ना, x minus y is equal to sixteen, यहाँ पे इस माइनस वाई को राइट हैंड साइड पे भेजो तो आपके पास x की एग्जैक्ट वैल्यू आ जाती है, x is equal to sixteen plus y. अभी जो x की वैल्यू आ गई है ना फर्स्ट इक्वेशन के अंदर x की जगह पे आप ये x की वैल्यू पुट कर दो। ऐसा करने से फर्स्ट इक्वेशन में अभी दो वेरिएबल्स है ना, x और y, तो दोनों में से एक वेरिएबल x हट जाएगा, सिर्फ y रह जाएगा। फिर हम उस इक्वेशन को सॉल्व करके y की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं। तो ये देखो x की जगह पे ये x की वैल्यू पुट कर दी है सिक्सटीन प्लस वाई, x की जगह पे सिक्सटीन प्लस वाई पुट किया, ऊपर स्क्वायर था तो आपने भी स्क्वायर लगाया, फिर आगे plus y square is equal to six forty, उसे एज इट इज लिखना है, plus y square is equal to six forty. अब इस इक्वेशन में ध्यान से देखो सिर्फ एक ही वेरिएबल है, सिर्फ वाई ही वेरिएबल है। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पे ब्रैकेट्स ओपन करने के लिए ना आइडेंटिटी को यूज करना पड़ेगा। A प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b, तो सिक्सटीन का स्क्वायर प्लस वाई का square plus two into sixteen into y, आगे प्लस वाई स्क्वायर का plus y square six forty का six forty as it is. यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। अभी देखो ये वाला वाई स्क्वायर और ये वाला वाई स्क्वायर ऐड होके टू वाई स्क्वायर बन जाता है। पहले स्क्वायर वाले टर्म को लिख रहे हैं, उसके बाद सिंगल वाई वाले टर्म को लिखना है, लास्ट में फिर नंबर्स को लिख रहे हैं। ये सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई करो थर्टी टू बनता है, thirty two into y is equal to thirty two y. ये सिक्सटीन का स्क्वायर टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स होता है और ये सिक्स फोर्टी को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आएंगे तो साइन चेंज हो गया, माइनस का सिक्स फोर्टी हो गया।
क्लियर हो गया? पहले स्क्वायर वाले टर्म को लिखा है, फिर वाई वाले टर्म को लिखा है, लास्ट में फिर नंबर्स को लिखा है। ये सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स होता है ना, उसे बाद में लिखना है। पहले ये स्क्वायर वाले टर्म्स को ऐड करके वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर को ऐड करके टू वाई स्क्वायर उसे लिख दिया है। इतना क्लियर हो गया यहाँ तक। आगे चलते हैं। ये टू वाई स्क्वायर का two y square, thirty two y का थर्टी टू वाई और यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करके माइनस थ्री एट्टी फोर आ रहा है। तो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। बस अब इस इक्वेशन को आगे सिंप्लीफाई करके y की वैल्यू निकालनी है। तो इक्वेशन हमारी ये बन गई थी two y square plus thirty two y minus three eighty four is equal to zero. अब आप इस पूरी की पूरी इक्वेशन को ना टू से डिवाइड कर दो। इक्वेशन जब भी किसी नंबर से डिवाइड हो रही हो, डिवाइड कर देना चाहिए। डिवीजन करने से नंबर्स छोटे हो जाते हैं और छोटे नंबर्स में कैलकुलेशन करना आसान काम होता है। तो ये टू वाई स्क्वायर को टू से डिवाइड करेंगे सिर्फ वाई स्क्वायर बचा, यहाँ पे थर्टी टू को टू से डिवाइड किया तो सिक्सटीन वाई रह गया, और ये थ्री एट्टी फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो माइनस का वन नाइन्टी टू बचेगा। तो y square plus sixteen y minus one ninety two is equal to zero, ये हमारी इक्वेशन बन गई है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म वाले टेक्निक को यूज़ करके सॉल्व कर रहा हूँ। तो आपने दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करके माइनस वन नाइन्टी टू आएगा और उन दोनों नंबर्स को ऐड करके सिक्सटीन आना चाहिए। आपको अब दो ऐसे नंबर चाहिए, दो नंबर्स जिनको मल्टीप्लाई करके माइनस वन नाइन्टी टू आना चाहिए और उन नंबर्स को ऐड करके सिक्सटीन आना चाहिए। तो वन नाइन्टी टू की आप प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे ना, वहाँ से आपको हिंट मिल जाएगा। वैसे जो नंबर्स हैं ना वो ये हैं ट्वेंटी फोर और माइनस एट। ट्वेंटी फोर और माइनस एट इन दोनों को ऐड करो तो सिक्सटीन आता है, और ट्वेंटी फोर और माइनस एट इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो माइनस का वन नाइन्टी टू आता है। अगर आपको डायरेक्टली ना पता चले ना तो जो वन नाइन्टी टू है इसके आपने प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है, वहाँ से आपको हिंट मिल जाएगा कि कौन से नंबर्स है। क्लियर हो गया? तो अगले स्टेप में ना ये जो बीच वाली टर्म है सिक्सटीन वाई, इसको स्प्लिट करेंगे। सिक्सटीन वाई को हम लिखेंगे twenty four y minus eight y. तो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई थी ना। अभी जो बीच वाली टर्म है सिक्सटीन वाई, मिडिल टर्म को स्प्लिट कर रहे हैं। ये सिक्सटीन वाई को अगले स्टेप में आप लिखोगे twenty four y minus eight y. ये क्लियर हो गया। बस अब फर्स्ट टू टर्म्स में से जो कॉमन आ रहा है वो कॉमन लेना है, और लास्ट टू टर्म्स में से भी जो कॉमन आ रहा है उसे आपने कॉमन लेना है। तो फर्स्ट टू टर्म्स में से y कॉमन आ रहा है, y कॉमन लेने के बाद ब्रैकेट में y प्लस ट्वेंटी फोर बचता है, और जो लास्ट वाले टू टर्म्स हैं यहाँ से आपने माइनस एट कॉमन लेना है। तो माइनस एट को कॉमन लेके यहाँ पर भी y प्लस ट्वेंटी फोर बचता है। देखो यहाँ पर भी y प्लस ट्वेंटी फोर है और यहाँ पर भी y प्लस ट्वेंटी फोर है, तो अगले स्टेप में आप इस y प्लस ट्वेंटी फोर को भी कॉमन ले सकते हो। तो y प्लस ट्वेंटी फोर को कॉमन लेंगे तो यहाँ से ये वाला y और ये वाला माइनस एट वो दूसरी ब्रैकेट में बच जाएंगे।
अब देखो दो टर्म्स को मल्टीप्लाई करके जीरो आ रहा है, तो इसका मतलब या तो ये फर्स्ट टर्म जीरो के इक्वल होगी या फिर सेकंड टर्म जीरो के इक्वल होगी। तो अगले स्टेप में आपने इन दोनों टर्म्स को अलग अलग से जीरो के इक्वल पुट करना है। ऐसे लिखोगे इधर y plus twenty four is equal to zero और y minus eight is equal to zero. ये ट्वेंटी फोर को राइट हैंड साइड पे भेजते हैं तो यहाँ से y की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर आ रही है और यहाँ से माइनस एट को भेजेंगे राइट हैंड साइड पे तो यहाँ से y की वैल्यू एट आ रही है। ये वाली जो वैल्यू है ना y की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर, इसे रिजेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि स्क्वायर की जो साइड है ना वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती, length can never be negative. तो इस वाली वैल्यू को रिजेक्ट करेंगे y is equal to eight, इस वाले केस को आगे सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट केस में जो वैल्यू आई थी ना y is equal to minus twenty four, इस वाली वैल्यू को आपने रिजेक्ट करना है। और रीजन आप ये दोगे because side of a square can never be negative. जो स्क्वायर की साइड है ना वो एक तरह की लेंथ ही तो होती है और लेंथ कभी भी नेगेटिव हो ही नहीं सकती, तो इस वाले केस को रिजेक्ट कर दिया। तो दूसरे केस से y की वैल्यू एट आई थी तो ये सही है, y is equal to eight, ये हमारा आंसर है। अब x की वैल्यू भी निकाल देते हैं, x माइनस वाई वो सिक्सटीन के इक्वल था ना, तो y की जगह पे एट पुट कर दो। ये एट को राइट हैंड साइड पे भेजेंगे तो प्लस एट हो जाएगा, sixteen plus eight is equal to twenty four, तो यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ जाती है। तो जो बड़े वाला स्क्वायर है उसकी साइड ट्वेंटी फोर मीटर होगी और जो छोटे वाला स्क्वायर है उसकी साइड एट मीटर होगी। तो twenty four metre and eight metre, this is the answer.